आज का विषय है ध्रुपद। अभी तक एक मत से यह निश्चित नहीं हो पाया है कि ध्रुपद का आविष्कार कब और किसने किया। इस संबंध में विद्वानों के कई मत हैं। कुछ विद्वानों का विचार है कि ध्रुपद की रचना तेरहवीं शताब्दी में हुई तथा कुछ के मतानुसार पंद्रहवीं शताब्दी में। ग्वालियर के राजा मान सिंह तोमर ने इसकी रचना की। जो कुछ भी हो, इतना तो निश्चित रूप से कहा जा सकता है कि राजा मान सिंह तोमर ने ध्रुपद के प्रचार में बहुत हाथ बटाया। अकबर के समय में तानसेन और उनके गुरु स्वामी हरिदास डागुर, नायक बैजू और गोपाल आदि प्रख्यात गायक ध्रुपद ही गाते थे। ध्रुपद गंभीर प्रकृति का गीत है। इसे गाने में कंठ और फेफड़े पर बल पड़ता है, इसलिए इसे मर्दाना गीत कहते हैं। इसका प्रचलन मध्यकाल में अधिक था, किंतु आजकल जनरुचि में परिवर्तन होने के कारण इसका स्थान ख्याल ने ले लिया है। अधिकांश प्राचीन ध्रुपदों के चार भाग होते थे: स्थायी, अंतरा, संचारी और आभोग। वर्तमान समय में ध्रुपद के केवल दो भाग स्थायी और अंतरा गाते हैं। इसके शब्द अधिकतर ब्रज भाषा के होते हैं। इसमें वीर और श्रृंगार रस की प्रधानता होती है। ध्रुपद चार ताल, ब्रह्मताल, सूलताल, तीव्रा, मत्तताल, शिखरताल आदि पखावज के तालों में गाया जाता है। ध्रुपद की संगति पखावज से होती थी, किंतु आजकल पखावज का प्रचार कम होने से लोग तबले के साथ ही ध्रुपद गा लेते हैं। ध्रुपद में सर्वप्रथम नोम तोम का सविस्तार आलाप करते हैं। इस आलाप के भी चार भाग होते हैं। आलाप की गति उसके तीसरे अंग से धीरे धीरे बढ़ाई जाती है और इसी स्थान से गमक का प्रयोग प्रारंभ होता है। ध्रुपद में खटके अथवा तान के समान चपल स्वर समूह नहीं दिखाए जाते, बल्कि मींड और गमक का अधिक प्रयोग होता है।
आलाप के पश्चात सर्वप्रथम पूरे ध्रुपद को उसके चारों भाग सहित गाते हैं और फिर विभिन्न प्रकार की लयकारियाँ दिखाते हैं। ध्रुपद में लयकारी को विशेष स्थान प्राप्त है। गीत की बंदिश द्वारा अथवा उसके शब्दों द्वारा विभिन्न बोल बनाए हुए लयकारी का विस्तार करते हैं। प्राचीन काल में ध्रुपद गाने वालों को कलावंत कहा जाता था। खमाज राग का प्रचलित गीत राजत रघुबीर धीर भंजन भव भीर पीर ध्रुपद ही है। धन्यवाद।